कान्हा की नगरी मथुरा के बाद गाँव स्थित Shri krishna Sarovar पर 150वीं Gandhi_Jayanti के उपलक्ष्य में एक सौ अठहत्तरवीं वाहिनी BSF के कमांडेंट हरेंद्र कुमार रौतेला के निर्देशानुसार BSF जवानों ने हिमांजलि फाउंडेशन के वॉलंटियर्स के साथ संयुक्त तत्वाधान में एक कदम स्वच्छता की ओर अभियान के अंतर्गत श्रमदान किया। आपको बताते चलें कि Shri krishna Sarovar की स्थिति इन दिनों बहुत ही दयनीय बनी हुई है। Gandhi_Jayanti पर 50 से अधिक BSF जवानों ने कड़ी मेहनत के साथ श्रमदान करते हुए सरोवर में कूड़े करकट को एकत्रित किया एवं लोगों के टहलने वाले फुटपाथ पर उपजी हुई जंगली झाड़ियों की कटाई करने के उपरांत Shri krishna Sarovar की दिशा व दशा दोनों ही बदल दी। सरोवर में कूड़ा करकट व जंगली झाड़ियों के साथ साथ गंदगी फैलने का एक BSF कैंप में इस लगभग डेढ़ माह तक चली भर्तियां भी मुख्य कारण रहीं। Gandhi_Jayanti के अवसर पर BSF जवानों द्वारा किए गए कड़ी मेहनत के बाद श्रमदान से ग्रामीणों ने बड़ी प्रशंसा करते हुए कहा कि सरोवर में जंगली झाड़ियों की वजह से महिलाएं सुबह शाम टहलने में संकोच करती थीं, लेकिन BSF जवानों व हिमांजलि फाउंडेशन के वॉलंटियर्स द्वारा एक कदम स्वच्छता की ओर अभियान के अंतर्गत Shri krishna Sarovar की दिशा व दशा दोनों ही बदल दी हैं। अब महिलाओं के साथ साथ बच्चे भी सरोवर में बड़े आराम से टहलने जा सकते हैं। वहीं एक सौ अठहत्तरवीं वाहिनी BSF के उप कमांडेंट बदन सिंह ने कहा कि Shri krishna Sarover बाद गांव की प्राचीन धरोहर है। उन्होंने कहा कि Gandhi_Jayanti के अवसर पर देश के प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में समूचे देश भर में एक कदम स्वच्छता की ओर अभियान के अंतर्गत साफ सफाई की जा रही है। इसी क्रम में आज Shri krishna Sarovar पर 50 से अधिक BSF जवानों ने कड़ी मेहनत के साथ श्रमदान करते हुए स्वच्छता स्वच्छ भारत का संदेश दिया है। साथ ही उन्होंने युवाओं को प्रोत्साहित करते हुए यह भी कहा कि सभी देशवासियों को एक साथ मिलजुल कर देश को स्वच्छ बनाए रखने में अपनी सहभागिता निभानी चाहिए।
ये कार्यक्रम आज जो 2 अक्टूबर महात्मा गांधी के जन्मदिवस पर प्रधानमंत्री की तरफ से योजना चलती है कि 2 अक्टूबर हमेशा साफ सफाई की जाए, तो हम 178 बटालियन की तरफ से जो कृष्ण सरोवर मानसरोवर है, इसमें हमारे जवानों ने मिलकर इसको साफ सफाई किया, जो कि काफ़ी गांव वालों के साथ मिलकर काम किया। गांव वालों बहुत ही सराहनीय कार्य रहा, जो एक ब-, बहुत अच्छा सराहनीय कार्य था। इसमें गांव वालों का काफ़ी सहयोग मिला और इसे हमने एकदम साफ सफाई एकदम इसकी कर दी।
सरोवर की स्थिति सर बड़ी ही दयनीय थी। आज जवानों ने इतने महत्वपूर्ण योगदान दिया है सरोवर में कि सरोवर अब अलग ही एक चमक रही है। क्या सर ये कहेंगे, संदेश देंगे सर युवाओं के
इसमें मैं यही संदेश दूंगा कि जैसे ही हमने इसको इस, इस बार चमकाया है 2 अक्टूबर में, इसमें गांव वालों से यही अनुरोध किया है कि इसके ऐसे ही सब चमकता रहे और साफ सफाई करते हैं इसकी, क्योंकि यहाँ रिक्रूटमेंट हुआ था जिसके कारण थोड़ा ये गंदा हो गया था, इसमें अब गंदा हो गया था, इसलिए हमने इसको दोबारा साफ सफाई से किया है। इसे जो अब एकदम चमक रहा है, इसलिए गाँव वालों से यही अनुरोध है कि इसको दोबारा साफ सफाई करके रखें। इसे जरूरत पड़े तो हम तत्पर आपके लिए, गाँव वालों के लिए हमेशा साथ खड़े हैं।
आज हमें Shri krishna Sarover बाद गांव में आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की जयंती के उपलक्ष्य में आज 178 BSF द्वारा यहाँ पे स्वच्छता अभियान चलाया गया, जिसमें हिमांजलि फाउंडेशन एवं ग्रामीणों के सहयोग से एक महत्वपूर्ण संदेश दिया गया। सबसे बड़ी बात यह थी कि Shri krishna Sarovar की बहुत ही दयनीय स्थिति हो चुकी थी और आज स्वच्छता अभियान चलने से यानी कि वो सरोवर में झाड़ियाँ, झाड़ फूंक जो भी, अ, पेड़ रूप खड़े हुए थे, आज उनको, अ, साफ करके और आज झाड़ू अभियान चलाया। बहुत अच्छे तरीके से सरोवर की साफ सफाई की गई है।
लोगों की माने तो इस तरीके के कार्यक्रम निरंतर होते रहने चाहिए और BSF के डीसी जो हैं बदन सिंह सर, उनके नेतृत्व में ये कार्यक्रम किया गया है स्वच्छता अभियान का। और सबसे बड़ी बात यह है कि एक युवाओं के लिए महत्वपूर्ण संदेश दिया गया है कि हमें अपनी धरोहर है ये सरोवर, Shri krishna Sarovar, तो उसकी कैसे एक रख रखाव करना है, उसकी व्यवस्था सुचारू रूप से युवाओं द्वारा करनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि 178 BSF के जो कमांडेंट हैं एच एस रौतेला, रौतेला साहब के नेतृत्व में ये कार्यक्रम किया गया, स्वच्छता अभियान चलाया गया। बहुत ही एक अद्भुत संदेश दिया गया है। आज सरोवर की जो रूपरेखा जो देखी है लोगों ने, ग्रामीणों ने, तो देखकर लोग अचंभित हो गए हैं कि जो सरोवर अभी चार दिन पहले तक, दो दिन पहले तक बहुत ही दयनीय स्थिति में थी, आज के दिन लगभग साठ जवानों ने, पचास से साठ जवानों लेकर महत्वपूर्ण इस कार्यक्रम में भाग लेकर अभियान में और इतनी अच्छी तरीके से सरोवर की साफ सफाई की है।
भाग ले।
यानी कि अब बाद गांव के युवाओं के लिए देखने वाली बात है कि जो लोग युवा सरोवर में टहलने के लिए आते हैं उनको भी थोड़ा सरोवर पर ध्यान देना चाहिए। निरंतर सरोवर आपकी है, आपको खुद उस सरोवर को सींचना है तो पौधों में पानी भी लगाना चाहिए, साफ सफाई अभियान भी चलाना चाहिए। अभी सरोवर की बात चल रही है कि अब सरोवर नगर निगम अपने अंडरटेकिंग लेगा या पर्यटन विभाग अपने अंडरटेकिंग लेगा। अभी तक दोनों ने ही अगर बात कही जाए तो पल्ला झाड़ लिए हैं। निगम भी अपना पल्ला झाड़ चुका है, पर्यटन भी अपना पल्ला झाड़ चुका है, जिसके चलते सरोवर की बहुत ही दयनीय स्थिति हो चुकी है। गांव के युवा एवं BSF, CISF परिवार, ये जो लोग हैं जिनके सानिध्य में, जिनके अथक प्रयासों से सरोवर को अभी तक सींचा जा रहा है। देखने वाली बात तो हुई कि एक तरफ योगी सरकार, मोदी सरकार निरंतर मुहिम चलाती रहती है स्वच्छता अभियान की और उनकी, लेकिन यहाँ धरातल पर अगर देखा जाए तो उनकी तरफ से कुछ करने को उनके जो अधिकारी हैं, जैसे निगम हो या पर्यटन हो या ब्रज तीर्थ विकास परिषद हो, धरातल पर कुछ भी नजर नहीं आता है। राधे राधे, मैं Dinesh Singh Tarkar, मथुरा।